Hi guys how you all तो आप देख रहे हैं कि राइस में भी ना कुछ ज़्यादा डार्क राइस हैं, कुछ लाइट कलर के राइस हैं एंड it was amazing आज की रेसिपी है शेज़वान फ्राइड राइस हमने यहाँ पे पैन में ऑलिव ऑयल लिया है। तेल गरम होने के बाद में हम लोग उसमें सबसे पहले हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्ची फ्राई हो जाने के बाद में हम लोग फिर इसमें प्याज डालेंगे। I know कि मिर्ची, प्याज और टमाटर ये तीन ऐसी चीज़ें जो बहुत सारी रेसिपीज़ में सेम यूज़ होती हैं, लेकिन बहुत मैटर करता है कि आप कौन सी वेजिटेबल को किस स्टेप पे या फिर कैसे यूज़ कर रहे हो किसी रेसिपी को बनाने के लिए। एंड uh, मिर्ची और प्याज जितना एरोमेटिक हो सकता है उतना अच्छा है। इसको हल्का सा सौटे करने के बाद में हमने इसमें बाकी की सब्ज़ियाँ डाली है। जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये है कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी। इसके जस्ट बाद में हम लोग एकदम फाइनली चॉप्ड बीन्स डालेंगे और कद्दूकस की हुई गाजर। आप अगर चाहें तो गाजर को चॉप भी कर सकते हैं बट uh, मुझे ऐसा लगता है कि कद्दूकस करने से गाजर का टेक्सचर बहुत अच्छे से आता है स्पेशली ऑरेंज कैरेट का। तो ये वीडियो मैंने पाँच छः दिन पहले ही बना लिया था, लेकिन कभी मुझे मौका नहीं मिला इसको एडिट करने का। फिफ्टीन अगस्त को स्पेशली इस वीडियो को अपलोड करने का मेरा एक मेजर रीज़न ये भी था कि इस वीडियो में पूरे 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 तीन कलर जो झंडे में होते हैं हमारे इंडिया के फ्लैग में, वो नज़र आ रहे थे। And so I just thought कि it would be a great day to put this video on. So video पे वापस आ जाते हैं। Uh, सारी सब्ज़ी डाल के हमने इसको सौटे करने के लिए uh, थोड़ा सा इंडक्शन तेज़ कर दिया था। इसको हम लोग तब तक पकाएंगे जब तक कि ये अच्छे से uh, तैयार होके और इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम नहीं हो जाती। एंड एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अभी तक की सेम रेसिपी है जो कि हम लोग वेज मोमोज़ बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं। अगर आप आगे चल के वीडियो में देखोगे तो मैंने इसमें आ, कोई भी मसाला या फिर राइस डालने से पहले थोड़ा सा इसका इस मसाले का पोर्शन निकाल के रख लिया था साइड में। आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे कि ऑलरेडी ये ना हल्का हल्का पकना स्टार्ट हो चुका है। प्याज और सब कुछ तो पहले ही पक गया था। आप देख रहे हैं गाजर का भी कलर चेंज हो गया है एंड बीन्स पक गए हैं। अगर आप चाहते हैं तो थोड़ी देर इसको और पका सकते हैं, बट मेरे हिसाब से ये सब कुछ रेडी हो गया है because as हम लोग शेज़वान फ्राइड राइस बना रहे हैं तो it is important कि सब्जियां भी थोड़ी सी खड़ी खड़ी रहें, मतलब बहुत ज़्यादा उसको नहीं पकाने की ज़रूरत है। आफ्टर ऑल जब हम लोग स्पेशली राइस की बात करते हैं तो आप उसको जिसके साथ में बना रहे हैं it is very important कि आप उसको टेक्सचर देख के बनाएं, चाहे बिरयानी हो या फिर किसी भी तरह का फ्राइड राइस हो।
सब्ज़ियाँ सारी पकने के बाद में मैंने यहाँ पे चिंग्स का schezwan fried rice masala add किया है और थोड़ी सी schezwan chutney. Schezwan chutney is completely optional, अगर आपको नहीं डालना है तो फिर आप आपको स्किप भी कर सकते हैं, बट मुझे थोड़ा सा स्पाइसी पसंद है इसलिए मैंने ऐड किया है। नाउ शेज़वान का जो आ, मसाला है वो डालने के बाद में आपको इसमें सॉल्ट डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैंने जब मैंने सब्ज़ियाँ डाली थी तब मैंने सिर्फ थोड़ा सा नमक डाला था, वो था सब्ज़ियों को पकाने के लिए। ज़्यादा इसमें नमक की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उस मसाले में सब कुछ ऑलरेडी प्री मिक्स आता है। को ऊपर से कोई भी एक्स्ट्रा मसाला डालने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। तकरीबन एक मिनट तक आपको उसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो ड्राई पाउडर था एंड जो चटनी थी हमारी वो अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से पक भी जाए। एंड फिर हमने इसमें जो मैंने राइस ऑलरेडी बॉईल करके रखे थे वो हमने इसमें मिक्स कर दिए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ जो स्टार्टिंग में मैंने आपको सर्विंग वीडियो दिखाया था जिसमें मैंने कहा था कि कुछ कुछ चावल लाइट कलर के हैं, कुछ कुछ चावल बहुत ज़्यादा डार्क कलर के हैं। सो, उसकी ट्रिक ये है कि जब आप चावल को मसाले के ऊपर आपने डाला तो नीचे के चावल को आपने ऐसे ही छोड़ दिया एंड आपने इसको बहुत अच्छे से मिक्स ना करके हल्के हाथ से मिक्स किया। तो जो नीचे वाले राइस थे उसने मसाले को बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब किया और जो ऊपर वाले राइस थे वो हल्के से लाइट कलर में रह गए। एंड uh, सारा मिक्स होने के बाद में ये इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था, आई I mean mean, देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा था, टेस्ट करने में भी it was really amazing. अगर आप चाहते हैं कि मैं और ऐसी रेसिपीज़ बनाऊं या फिर आपके पास कोई सजेशन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो hit the like button and subscribe to my channel. Thank you.